एलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड्स देखे दो कलर में बिलकुल अलग तरीके का डोर मैट डिजल बनाएंगे उसके लिए देखे मैंने ये दो कलर में पुरानी चुन्नी ले लिया है देखे चुन्नी की मैंने एक एक सेंटीमेटर चोड़ी पटिया काट ली है इस तरह की ये मैंने एक एलो कलर लिया है और एक परपल कलर लिया है तो देखे आप इसे पुरानी चुन्नी से बनाएं उन से बनाएं मैं अक्रम से बनाएंगे पुरानी साड़ी से बनाएं मैं इस फंदा डालोंगी इस तरह से एक नोट लगाएंगे ऐसे एक नोट लगाया यहां पर देखी हम फंदा बढालेंगे शुरू से ही हमेडिजैन को शुरू करना है आप दूसरी साइड आएंगे तो यहां पर देखिए पटि को तो सलाई में लपेटेंगे और एक नोट बढालेंगे यहां पर देखिए फिर से पट्टी को लपेटेंगे और एक फंदा बढ़ा लेंगे इस तरह से लपेटा सलाई के निचे से और एक फंदा बढ़ा लेंगे फिर से देखिए एक फंदा बढ़ाएंगे सलाई के निचे से लपेट कर और एक फंदा बढ़ा लेंगे फिर से देखिए यहां पर एक फंदा बढ़ाएंगे सलाई के निचे से पट्टी को गुमाएंगे और एक फंदा बढ़ा लेंगे यहां पर देखिए फिर से हम एक फंदा बढ़ाएंगे इस तरह से लपेटा और फंदा बढ़ा लेंगे दो तेन चार पांच चे और सार एक फंदामी दर्शे बढ़ाएंगे और इसे इस तरह से लपेटा लेंगे दो तेन चार पांच चे साथ और एक आठ इस तरह से देखिए यहां से एक फंदा हम फिर शे बढ़ाएंगे ऐसे इस तरह से देखिए अब हम क्या करेंगे देखिए हम यहां पर ग्यारा फंदे बढ़ाएंगे तो देखिए एक फंदा फिर शे बढ़ाया यह हमारे यहां पर दस पर देखिए तेन चार पाच छे साथ आठ नो तस इस तरह से देखिए एक फंदान यहां पर फिर शे बढ़ाएंगे तेन चार पाच छे साथ आठ नो तस और यह ग्यारा देखिए हमें यहां पर ग्यारा फंदे बनाने हैं तो उल्टी साइड से अब हम यहां पर सेकंड कलर लगाएंगे सेकंड कलर लगाने के लिए देखिए हम यहां पर इस पट्टी को इस तरह से दबा लेंगे और एक फंदा बढ़ा लेंगे यहाँ पर बढ़ाना है देखेँ एक पंदा बढ़ाले तो यह हमारे देखेँ एक पंद आमने यहां पर बढ़ाले 18 पंदिते तो यह फंदा बढ़ा देखेँ 3 4 पांच और यह ची देखिए हमने एक फंदा यहां पर बढ़ाया है और पांच पंदे दो च्यार पांच ग्यारा फंदे थे हमारे दो च्यार पांच पंदे चोड़ेगे और बीचवाला फंदा देखिए हम यह लूकलन का बना लेगें येवाला फंदे पांच पंदे हमí साइड लेएगे दो, तेन, चार, पांच, एक फंदा देखें हम इस साइड बढ़ाएंगे इस तरह से, यहाँ पर देखें पट्टी को पीछे करेंगे और यलो पट्टी आप दे लिखेंगे एक फंदा यलो कलोश से बना लेंगे, सीधी सिलाई में जो फंदा जिस कलर से है, उसी कलर से बनाते वे कंप्लेट बढ़ते जाएंगे, यहाँ पर देखें एक फंदा आप फिर से बढ़ाएंगे, इस तरह से, दो, तेन, चार, पांच, छेन, और यहाँ पर देखें एक दो, तीन फंदे बना लिए, एक फंदा आई दर से लिए और एक फंदा आई दर से लिए तो यहलो कलर के हमने यहाँ पर तेन फंदे बना लिए, सीधी सलाइमे, जो फंदा जिस कलर से है, उसी कलर से बनाते वे, कम्पलीट करेंगे, पट्टि को पिछी ले ले लेंगे, और यहलो पट्टि बनाते वे, आगे की कि तरफ लेख क्या आएंगे, यहां पर जो फुन दे जिस color से है से दिस लाई में कोई भी change नहीं करना है जो फुन दे जिस color से है उसे color से बनाते हुए complete करेंगे तो देखिए यहां पर देखिए इस तरह से बनाएंगे यहां पर फिर से फंदा बढ़ाएंगे, यहां पर देखिए, एक फंदा हम परपल वाला यालो कलर से बना लेंगे, इस पट्टी को देखिए, परपल वाले को साथ में दबा लेंगे, एक फंदा इधर से बना लेंगे, तो यह yellow color के हमारे यहाँ पर 5 फंदे बन के आ गए है पुछले यहाँ पर बीच में 11 फंदे बना ले तो जैसे हमने यहाँ पर 11 फंदे बनाई था तो उसके बाद में आगे आपको फिर से दिखाऊंगे कि आगे कैसे बनाना है यह देखिए इस तरह से हमारा यहाँ पर डेजाइन बन के आ गया है अब हमें क्या करना है सिद इसलाई हमें जो फंदे जिस color से है उसी color से बनाते वे जाएंगे यहाँ पर फंदे हम बढ़ाते वे जाएंगे दोनों तरफ से जो फंदा जिस कलर से हैं उसी कलर से बनाएंगे दो, तेल, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और ये ग्यारा ग्यारा फंद हैं हमारे बीच में बन के आ गई हैं देखिए जिस तरह से हमने शुरुआत में गनाए थे और यहां पर देखिए इस पट्टी को देखिए थुड़ा सा लूप छोड़ते वे जाएंगे इस पट्टी को साथ में अंदर की साइड इस तरह से लपेटते वे बनाएंगे इस तरह से देखिए अब देखिए यहां पर हम एक फंदा फिरशे बढ़ाएंगे और देखिए यह सब इफंदे हम पर्पल कलर से बना लेंगे एक दो तीन यलो पट्टी को साथ में दबा लेंगे और इस पट्टी को देखिए यहां पर इसको इस तरह से अंदर से ले लेंगे ताकि हमारा यहां पर बड़ा पट्टी ना बचे तो देखिए एक दो तीन चार और यह पांच पंदे बना लेंगे एक फंदा हम यलो कलर का बना लेंगे बीच में इस तरह से ही यह डिजाइन हमारा डलता जाएगा तो यहां पर देखिए फिर से हम एक और इस पट्टी को देखिए साथ में इस तरह से ले लेंगे दो तेन चार पाँच यह बाकी के फंदे पर पल्कलर से वना लेंगे इस तरह से देखिए इस तरह से देखिए अब यहां पर देखिए फिर शे हम एक फंदा बढ़ाएंगे सेद इस लाइ में कोई भी चेंज नहीं करना है जो फंदा जिस कलर से हैं उसी कलर से बनाग कोई परेंगे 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 यह देखिए अब देखिए आ गई है उल्टी साइड यहां पर एक फंदा बढ़ाएंगे और परपल वाले फंदे परपल कलर से बनाएंगे एक परपल वाला फंदा देखिए इस तरह से परपल पटी आगे की तरफ ले लेंगे और इस फंदे को यहलो कलर से बनाएंगे सेम रिपिट करते वह जाना है जिस तरह से हमें इसरे बना यहां फंदा इदर से यलो बना लेंगे परपल वाला तो इस इतरह से देखिए बीच में मैं यहां पर एलो कलर के 11 फंदे बना लूँगे इस तरह कि हम यहां पर 1 डेजेन हो गया दो और तीन, चार, चार डिजेन डालने के बाद देखी, मैं आपको दिखाऊंगी कि आगे कैसे बनाना है, यहापर देखें, यहाफ डूरमेट हमारा कंप्रेट हो गया है, अब देखें हमें क्या करना है, यहापर देखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाच फंदे यलो बनाए और ये जो बीच वाला फंदा है ये वाला इस टन देखो हम यालो कलर से बनाएंगे इस बीच वाले फंदेखो इस तरह से परपल कलर से बनाएंगे इसको रहा पर देखें फिर शेम एक, दो, तेन, चार, पाँच, पाच फंदे बनाएँ, यलो कलर के फिर से देखिए Bीच वाला फंदा परपल कलर से बना लेंगे इस तरह से इस प्रटे को अंदर की साइड फोल्ड करेंगे ऐसे और यहां पर एक फंदा परपल कलर से बना लेंगे यहां पर देखिए इस तरह से इसे थोड़ा सलू छोटेंगे और यहां पर एक दो तेन इस पटे को आगे ले लेंगे जार पांच छे साथ आठ और एक नौ नौ फंदे बना लिए हैं यहां पर एक फंदा पर पर्पल पलर से ले लेंगे एक दो तेन चार पांच पांच फंदे यलो बनाए एक फंदा हम फिर से पर्पल कलर से ले लेंगे आपर देखिए एक दो तेन चार पाँच और यहाँ पर बाकी के फंदे देखे परपल कलर से बना लें इस तरह से देखे यहाँ पर अब हम एक फंदा गटाएंगे दोनों साइड से अब हमें एक एक फंदा गटाते वे जाना है एक फंदा यह दर्शे गटाएंगे एक फंदा वे दर्शे गटाएंगे तो देखे से यह दी साइड से जो फंदा जिस कलर से ऐसे ही बना तो यह कंप्लेट करेंगे मैं ओल्टी साइड से एक बार आपको फिर से बताएंगे यह पर देखे इतना हमने बना लिया है अब हमें क्या करना है देखे यहां से एक फंदा गटाएंगे हर बार एक फंदा गटाते वे जाना है और ये सभी फंदे परपल कलर से बनाएंगे हम जो यलो कलर का है वो फंदा भी परपल कलर से ही बना लेंगे इस पट्टी को साथ में ले लेंगे यलो वाले को अब देखे यहां पर आप देखे हमें क्या करना है यह जो फंदे है ग्यारा यह ग्यारा फंदे बनाने है तो देखे दो च्यार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा यह ग्यारा फंदे हमने यहां पर यलो कलर से बनाने है एक दो तीन परपल पट्टी को अगे ले लेंगे चार पांच छे साथ आठ नो दस और यह ग्यारा फंदे बना लिए इदर के सब इफंदे आप परपल कलर से बना लेंगे जैसे हमने यहां से बनाए है दोनों साइड से देखेगा एक एक फंदा कटाते हुए अब हम इस डिजैन को एक फंदे तक लेके जाएंगे जैसे हमने इसे शुरू किया था सीधी सलाई में हमें कोई भी चेंज नहीं करना है सीधी सलाई ऐसे ही बनाते हुए जाएंगे और उल्टी सलाई में हमें एक एक फंदा कटाते हुए और इस डिजैन को जो डिजैन हमने डाला था इस डिजैन को बनाते हुए जाएंगे तो देखें यहां पर अब हमारे 11 फंदे हैं यहां पर फिर एक एक फंदा हम इस साइड ले लेंगे पर पल कलर से बनाते हैं यहां पर नो इस तरह से एक फंदा रजाएगा जैसे हमने इस डिजाइन को डाला था यहां से हमने इस से उपर की साइड साइडों में बढ़ाते ले ले थे एक फंदे से तीन की अब हमें जैसे 11 फंदे से 9 फंदे करेंगे तो मैं एक बार आपको फिर से बता देती हूँ सीधी सलाई में कोई भी चेंज नहीं करना है सीधी सलाई ऐसे ही सीधा सीधा बना कर कम्प्लेट करेंगे यहाँ पर एक फंदा गटाएंगे दोनों साइडों से जैसे हमने एक एक फंदा बढ़ा था उसी तरह से एक एक फंदा गटाते वे जाना है सीधी सलाई में कोई चेंज नहीं करेंगे सीधी सलाई ऐसे ही जो जिस कलर से है वैसे ही बना कर कम्प्लेट करेंगे अबस्टरा सिदेगी एक बार बताती हूँ मैं आपको ये फंदे हम परपल कलर से बनाएंगे और एक फंदाई दर्शे परपल कलर का बना लेगे तो यहाँ पर देखिए एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ और नो दो फंदे हमने यहाँ पर कटा दिये हैं दोनों साइड से एक एक फंदा इस साइड से और इस साइड से कम कर दिये हैं ये परपल कलर से बना लिये हैं और हमारे यलो कलर के अब नो फंदे रह गए हैं तो इसी तरह से हम साथ जैसे हमने इस डिजैन को डाला था देखे यहां से हमें एक फंदे से 3 किये 5, 7 इस तरह से किये थे अब हमें वापिछ जाना है 11 से 9, 7, 5, 3, 1 इस तरह से करते वे इसको हम कंप्लीट करेंगे तो चलिए मैं इसे थोड़ा सा बना लेती हूँ उसके बाद आपको दिखाऊंगे कि आगे कैसे बनान तोलो साइड से देखे ध्यान दीजिएगा एक एक फंदा घटाते हूए यहां से हमें फंदे बड़ाए थे अब हम फंदे घटाएंगे तो इसी तरह से हमारा बन के आएगा तो चलिए मैं थोड़ा सा बना लेती हूँ उसके बाद आपको दिखाऊंगे देखे इस तरह से बनाते हूए हम यहां पर लास्ट वाले डिजैन पर आ गए हैं इस तरह से हमारा मैट बन के आएगा तो चलिए एक बार देखे यहां पर इस तरह से देखे एक फंदा म्यास से बटाएंगे दोनों सैड से एक एक फंदा बटाते हूए हम जिस तरह से हमने स्टार्ट किया था एक फंदे से वही पर आ जायेंगे उस सी तरह से हम यहाँ पर तीसरा डिजैन डाल रहे हैं देखे मैं आपको देखाऊंगी बनाने के बाद देखे फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो बताने का तरीका अच्छा लगता है मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए स आपको मेरा प्यारा सा डोर मैट कैसा लगा देखे फ्रेंड्स अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज वीडियो देखने से पहले चैनल को सिब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स ग्रूप में ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिएगा देखे यहाँ पर एक फंदा हम गटाएंगे दोनों साइड से एक फंदा गटाते हुए हम इस पूरे मैट को कम्प्लेट करेंगे देखे यहाँ पर इस तरह से देखे दो का एक बनाएंगे यहाँ पर फिर से देखे दो का एक बनाएंगे इस तरह से देखें, देखें मैं आपको एक बार दिखाती हूँ कि यह हमारा मैट इस तरह ऐसे बनके आया है यह देखेंगा यहां से यहां पर हमें गटाते हुए इसको यहां तक बना लिया है और यहां से फंदे बढ़ाना शुरू किये थे तो देखे पूरा दोर में ठमारा बनके आ गया है इस तरह से